हेलो दोस्तों, G Coaching में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं English grammar में page number Trans eight, English grammar के Transformation, Transformation के पेज नंबर एट को, Trans एट को, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Add Too. इससे पहले हम लोगों ने Trans सेवन में पढ़ा था Remove Too, टू कैसे हटाएँ, यहाँ पर टू कैसे जोड़ें। तो टू जोड़ने के नियम देखते हैं। अगर आपको Remove Too यानी टू हटाने के नियम देखना है तो Trans सेवन को आप देख सकते हैं। और उससे पहले सुपरलेटिव डिग्री से सी डी पी डी इन सबको जो है एक दूसरे में चेंज करना है, इसको देखने तो आपको Trans वन से लेकर Trans सिक्स जो है वो वीडियो में आपको मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं Add Too के नियम। Rule number one, rule number one पर प्रकाश डालते हैं। जब वाक्य में to, T double O to add करना हो यानी जोड़ना हो तो फिर क्या करेंगे हम लोग, एस ओ सो को टू में बदलेंगे और that plus subject plus can not या could not को टी ओ टू में बदलेंगे। जैसा कि वहाँ किया था कि टू को सो, सो में बदलते थे, यहाँ क्या करेंगे, सो को टू में बदलेंगे, यानी उल्टा करेंगे बिल्कुल उसका। और वहाँ पर टू को that plus subject plus can not या could not में बदलते थे, यहाँ पर that plus subject plus can not या could not को हम केवल और केवल टू में बदलेंगे। चलिए इस सेंटेंस को देखते हैं। He is so tired that he can not walk, वह इतना थका है कि वह चल नहीं सकता। इस सेंटेंस को Add Too करते हैं। देखिए एस ओ सो की जगह क्या लगा दिया, टी डबल ओ टू लगा दिया, और that he can not walk जो पूरा अंडरलाइन है, that he can not, इसकी जगह केवल टू लगाया, तो सेंटेंस बना he is too tired to walk, चलने के लिए वह अत्यधिक थका हुआ है। तो इस तरह से सेंटेंस ट्रांसफॉर्म्ड हो गया और इसका अर्थ भी नहीं बदला। आपको बता दें Transformation का मतलब होता है कि सेंटेंस का, सेंटेंस का रूप चेंज हो जाए और उसका अर्थ भी ना बदले, ये Transformation कहलाता है। तो यहाँ पर जो है हमने देखा कि नेगेटिव सेंटेंस को पॉजिटिव सेंटेंस में बदल दिया गया। तो दो चीज़ें आप यहाँ पर समझ सकते हैं, एक तो ये कि आपने Add Too किया है और दूसरा ये कि आपने एक नेगेटिव सेंटेंस को पॉजिटिव में चेंज कर दिया। जब आप एफर्मेटिव से नेगेटिव बनाने बैठेंगे और नेगेटिव से एफर्मेटिव बनाने बैठेंगे तब भी ये दोनों काम आएंगे। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं। Amit was so poor, Amit इतना गरीब है, that he could not pay fee, कि वो फीस जमा नहीं कर सकता। तो यहाँ पर आप देखें Add Too करने के लिए एसो सो को जो है टी डबल ओ टू में चेंज कर दिया और that he could not को जो है केवल और केवल टू में चेंज कर दिया, तो सेंटेंस बन गया Amit was too poor to pay fee, Amit fees देने के लिए अत्यधिक गरीब है।
तो उम्मीद है कि दोनों सेंटेंसेस आपकी समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग सीखने जा रहे हैं rule number two. Rule number two हमसे कह रहा है, जब वाक्य पॉजिटिव हो तो उसे नॉट टू के साथ नेगेटिव में Add Too करते हैं। हाँ दोस्तों, ये बात आपको याद रखने की है कि पॉजिटिव सेंटेंस को हम नेगेटिव में Add Too करते हैं और नेगेटिव सेंटेंस को पॉजिटिव में Add Too करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं, the patient is so weak that he can move. यहाँ पर नॉट नहीं आया। The patient is so weak, मरीज इतना कमज़ोर है दैट ही कैन मूव कि वह चल सकता है। कमज़ोर तो है मगर चल सकता है। चलिए आगे देखते हैं, इसको Add Too करते हैं तो क्या बना, the patient is too weak. यहाँ पर सो की जगह टी डबल ओ टू लगा दिया और दैट ही कैन की जगह नॉट टू यहाँ पर फिट कर दिया। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, Ruby is so rich that she can buy a car. Ruby इतनी अमीर है कि वह कार खरीद सकती है। रूबी इज सो रिच, तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, सो की जगह टी डबल ओ टू को ऐड कर देंगे और दैट शी कैन की जगह हम नॉट टू लगाएंगे। आपको बताया था अभी कि इसमें सेंटेंस में अगर नॉट नहीं होगा तो हम नॉट के साथ टू के साथ नॉट को लगाएंगे, और अगर सेंटेंस में नो होता, नॉट होता है तो हम फिर सिर्फ टू लगाते हैं, नॉट नहीं लगाते हैं। यानी एफर्मेटिव को नेगेटिव में बनाना है और नेगेटिव को एफर्मेटिव में बनाना है। बिल्कुल आसान सी बात याद रख लिए, टू है तो लगाएं, टू है तो हटाएंगे, नहीं है तो लगाएंगे। बात समझ में आ रही? टू है तो हटाएंगे और नहीं है तो लगाएंगे। चलिए रूल नंबर थ्री देखते हैं। जब वाक्य का मेन सब्जेक्ट और दा के बाद का सब्जेक्ट, दैट के बाद का सब्जेक्ट, यहाँ पर बहुत ध्यान से देखें दोस्तों, जब वाक्य का मेन सब्जेक्ट जो सब, जो शुरू में दिया होता है वो और दैट के बाद का सब्जेक्ट एक जैसे ना हो, यानी सब्जेक्ट मेल दिया हुआ है और दैट के बाद ही ना हो, सब्जेक्ट फीमेल दिया हुआ है और दैट के बाद शी ना हो, सब्जेक्ट आई दिया हो और दैट के बाद आई ना हो, तो फिर क्या करेंगे? देखें आगे, अर्थात अलग अलग हों, यानी सब्जेक्ट कैसे हों, अलग अलग हों, एक जैसे ना हो, और मेन सब्जेक्ट उसमें से निष्क्रिय हो, ये पूरी पहचान है, ध्यान रखें इसको। मेन सब्जेक्ट निष्क्रिय हो तो दैट के बाद की आई को फॉर मी में, वी को फॉर यू में, वी को फॉर अस में, आई को फॉर मी में, वी को फॉर अस में, यू को फॉर यू में, दे को फॉर देम में, ही को फॉर हिम में, शी को फॉर हर में बदलते हैं।
चलिए सेंटेंस और एग्जाम्पल से बात समझ में आती है। एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। यहाँ पर तीन एग्जाम्पल इसके लिए दिए हुए हैं। The water is so hot that I can not drink. The water is so hot, the water is so hot that I can not drink. पानी इतना गर्म है कि मैं इसे पी नहीं सकता। यहाँ पर आप देखें सेंटेंस में कि द वाटर एक निष्क्रिय सब सब्जेक्ट है और दैट के बाद यहाँ पर आई आया हुआ है, यानी सब्जेक्ट, मेन सब्जेक्ट और दैट के बाद का सब्जेक्ट दोनों सेम नहीं है। अब क्या करना है इसमें, बोले ये करना है कि सो को टी डबल ओ टू में चेंज करेंगे और दैट आई कैन नॉट इसको टू में चेंज करेंगे और ये जो आई है ये फॉर में बदला बदला जाएगा टू से ठीक पहले। तो दैट के बाद अगर आई है तो फॉर मी में बदल देंगे, दैट के बाद अगर ही है तो फॉर हिम में बदल देंगे, दैट के बाद अगर शी है तो फॉर हर में बदल देंगे, दैट के बाद वी है तो फॉर अस में बदल देंगे। तो बात आपकी समझ में आई होगी। एक बार फिर से आप इसके रूल को पढ़ लीजिएगा। The tree is so high that they can not climb. पेड़ इतना ऊंचा है कि वे इस पर नहीं चढ़ सकते। हम देखें यहाँ पर एक सब्जेक्ट द ट्री है, दूसरा सब्जेक्ट दे है, दोनों सेम नहीं है। ऐसी स्थिति में दे को हम फॉर देम में चेंज करेंगे, दे को फॉर देम में चेंज करेंगे। ये एरो का निशान भी बता रहा है कि ये दे को फॉर देम में चेंज किया, यहाँ ऊपर आई को फॉर मी में चेंज किया है, नीचे शी को फॉर हर में चेंज किया है। कब किया ऐसा? जब मेन सब्जेक्ट और दैट के बाद का सब्जेक्ट सेम नहीं होगा तब ऐसा करेंगे। तो द ट्री इज, सो की जगह लगाए T double O too, the tree is too high for, for them, देखी जाए फॉर देम, और ये जो पूरा अंडरलाइन आया दैट दे कैन नॉट, इस पूरे की जगह टू क्लाइम। पेड़ अत्यधिक ऊंचा है, उनके लिए, उनके चढ़ने के लिए पेड़ अत्यधिक ऊंचा है। फिर इसके बाद तीसरा वाला सेंटेंस देखते हैं इसका, इट इज़ सो कोल्ड, इतना ठंडा है, that she can not go out, कि वह बाहर नहीं जा सकती है। तो यहाँ पर इट और शी के शी ये दोनों सब्जेक्ट अलग अलग हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या करेंगे हम, शी को फॉर हर में चेंज करेंगे। तो it is too cold, so की जगह टू लगा दिया, इट इज़ टू कोल्ड, और ये पूरे की जगह जो है ये टू आएगा और उससे पहले शी की जगह फॉर हर। तो it is too cold for her to go out, उसके बाहर जाने के लिए अत्यधिक ठंडा है। तो ये हमने अभी तक इसके तीन नियम पढ़ लिए, ये चौथा नियम इसके सामने आ रहा है, ये चौथा नियम देखते हैं। चलिए रूल नंबर चार को पढ़ते हैं हम लोग। रूल नंबर चार कह रहा है कि जब दैट के बाद सेंटेंस में वन कैन नॉट या कुड नॉट हो तो केवल टू लगाते हैं। सेंटेंस देखेंगे तो एकदम समझ में आ जाएगी बात। Water is so cold that one can not take bath, पानी इतना ठंडा है कि कोई इसमें नहा नहीं सकता है। तो अब देखते हैं इसमें क्या किया, सो की जगह T double O too fit कर दिया और दैट वन कैन नॉट की जगह केवल टू लगा दिया।
तो बात सेंटेंस क्या बना? Water is too cold to take bath, पानी नहाने के लिए अत्यधिक ठंडा है। दूसरा सेंटेंस देखते हैं, इट इज़ सो हॉट, इतना गर्म है, that one can not go out, कि कोई बाहर नहीं जा सकता। तो सो की जगह टी डबल ओ टू लगाने और नियम के हिसाब से दैट वन कैन नॉट की जगह केवल टू लगाना है बस। तो ये सेंटेंस आसान है, समझ में आ जाने वाले हैं। रूल नंबर फाइव को देखते हैं तो और भी आसान लग रहे हैं, सिर्फ आपको याद रखने की देरी है। रूल नंबर फाइव क्या कह रहा है? ओवर या एक्सट्रीमली हटाकर टी डबल ओ टू रखते हैं। कितनी आसान सी बात है, सेंटेंस में ओवर दिखाई दे तो टू रख दो, एक्सट्रीमली दिखाई दे तो भी टू रख दो, Add Too हो जाएगा। शी इज़ ओवर स्मार्ट, तो ओवर की जगह टू रख दिया, she is too smart. I was extremely smart, extremely की जगह टू रख दिया तो क्या बना? आई वॉज टू स्मार्ट। तो ये बात समझ में आ गई होगी, छोटे छोटे नियम है। रूल नंबर सिक्स को हम लोग देखते हैं। यदि, यदि वाक्य के अंत में, वाक्य के अंत में बिल्कुल आखिरी में क्या हो, बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट हो, बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट हो, वाक्य के आखिरी में बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट हो तो उसे, उसे हटाकर एडजेक्टिव से पहले टू को ऐड करते हैं। देखिए सेंटेंस को समझ में आएगी बात। शी इज़ स्मार्ट, वह स्मार्ट है, बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट, अपनी लिमिट से कहीं ज़्यादा, अपनी हद से कहीं ज़्यादा स्मार्ट है, तो उसकी स्मार्टनेस को यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट को हटाकर स्मार्ट के पहले हम टी डबल ओ टू रख देंगे। She is too smart. You are foolish beyond the proper limit, ये बियॉन्ड द प्रॉपर लिमिट को हटाकर फूलिश के पहले क्या रख दिया, T double O two, you are too foolish. Rule number seven, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। रूल नंबर सेवन पेपर में अक्सर आ जाता है, ये कंपटीशन में ज़्यादातर पूछते हैं रूल नंबर सेवन को, इसको याद रखें। टीजीटी, पीजीटी और एमपी ग्रेड, एलटी ग्रेड, रीट, इसमें ये, ये वाला सेंटेंस ज़्यादा पूछते हैं। जब वाक्य में C D plus than plus it is proper हो, क्या क्या हो, सी डी हो साथ में देन हो और इट इज़ प्रॉपर हो, तो इन सबको हटाकर T double O two plus P D का इस्तेमाल करते हैं। यानी सी डी को हम इसमें पी डी में बदलते हैं और उससे पहले टू लगाते हैं और बाकी सारी चीज़ें हटा देते हैं। Ramesh runs more slowly than it is proper, तो देन इट इज़ प्रॉपर को भी हटाया, मोर स्लोली को, मोर स्लोली की पी डी स्लोली रखी और उससे पहले टी डबल ओ टू रख दिया, तो बना Ramesh runs too slowly. It is colder than it is proper, तो कोल्डर का आ गया कोल्ड और उससे पहले रख दिया टू, बना इट इज़ टू कोल्ड। तो ये कुल मिलाकर सेवन, कुल मिलाकर सेवन आपने रूल्स के सीखे और ये Add Too है। इससे पहले Trans सेवन में Remove Too को सिखाया था, उसको भी आप जो है आप प्ले लिस्ट में जाकर या वीडियोस पर जाकर या G Coaching पर जाकर उसको जो है देख लें और उसको नोट करके याद कर लें और इनको भी नोट करके याद कर लें। Thank you for watching.